हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं Nishant, team physics CLC Sikar। तो आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बात कहना चाहूंगा कि देखो, इस दुनिया में हारता वही है जो कोशिश नहीं करता, हारता वही है जो कोशिश नहीं करता, क्योंकि जो कोशिश करता है वो या तो जीतता है या सीखता है। और जहां तक मुझे लगता है, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो सभी लोग अपना अपना Best दे रहे हैं, अपनी पूरी जी जान से कोशिश कर रहे हैं इसी साल NEET में सेलेक्ट होने के लिए। तो आपकी इसी कोशिश को सफल बनाने के लिए टीम CLC ने जो daily cum major test series for NEET 2021 चला रखी है, उसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे MTS 7 को। क्लियर है क्या? मेजर टेस्ट है, फुल सिलेबस पैटर्न पे इस पे पूरा पेपर रखा गया है। जिस तरह का इस साल NEET का पेपर प्रपोज हुआ है, उस तरह के ही पैटर्न पे इसमें दो सेक्शन रखे गए हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए में 35 question single choice, section B में भी सेक्शन बी में भी सिंगल चॉइस ही है, बट 15 क्वेश्चंस हैं जिनमें से हमको मात्र 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। क्लियर है क्या? तो उम्मीद है सबका पेपर अच्छे से गया होगा। चलिए फिर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन ने बोला है the dimension of the universal gravitational constant, basic unit and dimension का क्वेश्चन है कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की डायमेंशन क्या होती है। तो देखो, ग्रेविटेशन के लॉ से हम बोल सकते हैं कि फोर्स होता है ग्रेविटेशन का G M one M two upon R square, where R is the separation between M one M two. Clear? तो यहां से अगर मैं जी की बात करूं तो जी की वैल्यू आ गई हमारे पास F R square M one M two. ठीक है, यूनिट रख दो, फोर्स की यूनिट होती है हमारे पास किलोग्राम, या डायमेंशन से देख लेते हैं सीधा। फोर्स की डायमेंशन होती है हमारे पास newton kilogram metre per second square. R square की डायमेंशन हो जाएगी हमारे पास L square upon M one M two की डायमेंशन हो जाएगी हमारे पास एम स्क्वायर। तो यहां से जी की डायमेंशन आ गई हमारे पास M inverse L to the power three T to the power minus two. ऐसा ऑप्शन कहां दिखाई दे रहा है? तो थर्ड ऑप्शन जो है हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है सबका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखें। क्वेश्चन नंबर सेकंड काइनेमेटिक्स का क्वेश्चन बोला a ball is release from the top of a tower of height h metre. ये हमारे पास h metre height का एक टावर है जिसकी इस टॉप पॉइंट से यहां से हमने एक बॉल को किया है रिलीज। क्लियर? अब रिलीज किया है तो ग्रेविटी की वजह से मोशन अंडर ग्रेविटी होगा और ये फ्री फॉल करेगी, एक्सेलरेशन आ जाएगा इसका नीचे की तरफ जी। ठीक है, ग्राउंड तक पहुंचने में जो टाइम लगेगा, यहां से यहां तक फ्री फॉल का स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, सबको याद होता है कि भाई टाइम पीरियड जो है वो कितना आता है, root two H upon G, इतने टाइम में ग्राउंड पे पहुंचेगी। आगे क्वेश्चन ने बोला it takes T second to reach the ground, ये तो टाइम पीरियड की बात हो गई। What is the position of the ball in T by three second, और ग्राउंड ग्राउंड से हाइट पूछिए कुल मिला के, कब, टी बाई थ्री सेकंड पे। तो देखो टी बाई थ्री सेकंड पे पार्टिकल जो है वो यहां कहीं आ गया होगा एक्स डिस्प्लेसमेंट करके।
क्लियर है क्या? तो ग्राउंड से हाइट कितनी हो गई होगी इसकी, h माइनस एक्स, यही हमको निकालना है। तो देखो h माइनस एक्स ये वैल्यू निकालनी, तो h माइनस एक्स क्या है, t बाई थ्री टाइम में डिस्प्लेसमेंट, तो ये लिखा जा सकता है half g t by three का होल स्क्वायर, मतलब one upon nine into two h upon g, ये टी बाई थ्री का होल स्क्वायर हो गया। तो टू से टू गया, जी से जी गया, एच अपॉन नाइन, तो ये वैल्यू आ गई h minus x eight h upon nine. तो मैं साफ साफ कह सकता हूं टी बाई थ्री सेकेंड्स के बाद में पार्टिकल जो है वो ग्राउंड से एट एच अपॉन नाइन हाइट पे होगा, मतलब थर्ड ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखें जरा। क्वेश्चन नंबर थ्री वेक्टर पे क्वेश्चन है, बोला है the magnitudes of vector A B and C are three four and five if A plus B equal to C, मतलब सी जो है वो ए और बी का रिजल्टेंट है, तो एंगल बिटवीन ए पूछा है। क्लियर? तो देखो तो मैं ए प्लस बी की वैल्यू दे दी, तो ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड क्या होता है, A square plus B square plus two A B cos theta. A plus B दे रखा है, सी, सी मतलब फाइव, तो five under root three square plus four square plus two into three into four cos theta. अब ऐसे तो ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है, देखो थ्री और फोर अगर परपेंडिकुलर होते तो रिजल्टेंट फाइव आता है, याद भी है तो सीधा भी टिक कर सकते थे इसे, ठीक है। बाकी अगर तुम करना भी चाहो तो सीधा फॉर्मूला लगाओ, यहां से वैल्यू निकल सकती है। तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव, ये वैल्यू भी हो गई twenty five plus twenty four cos theta, तो यहां से कॉस थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास जीरो, मतलब थीटा जो है वो कितना रहा होगा, पाई बाई टू रहा होगा। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखें जरा। क्वेश्चन नंबर फोर एनएलएम का क्वेश्चन है। क्या बोला है इसमें, the mass string system shown in the figure is in equilibrium. पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो उसको इक्विलिब्रियम में बोला गया है यहाँ पर। साथ में बोला है if the coefficient of friction between A and the table is point three, यहां इस ए ब्लॉक और टेबल के बीच का कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी दे दिया हमें। The frictional force on A, A पे कितना फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। तो सबसे पहले तो ऑप्शन देखो, ऑप्शन जो है वो बहुत ज्यादा क्लोज है, 2.04 1.96, मतलब यहां स्मॉल जी की जो वैल्यू है वो हमें एग्जैक्ट काम में लेनी पड़ेगी। क्लियर है क्या? 9.8 काम में लेनी है यहां पर, ठीक है। तो पहले तो मैं इस पॉइंट पे लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू निकाल लेता हूं। क्लियर? तो इस पॉइंट पे लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना हो जाएगा, म्यू इंटू एन की वैल्यू हो जाएगी एम जी। म्यू की वैल्यू कितनी दे रखी है, 0.3, एम की वैल्यू 1, जी की वैल्यू 9.8 काम में लेनी है, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास देखो 2.94 न्यूटन। तो इस जगह पे जो मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन लग सकता है वो 2.94 न्यूटन लग सकता है, हमेशा लगेगा जरूरी नहीं है, रिक्वायरमेंट देखनी पड़ेगी कितनी की रिक्वायरमेंट है। अरे भी चाहिए मात्र 2 न्यूटन, तो 2.94 लग के क्या करेगा, 2 न्यूटन लगेगा।
देखते हैं अब कितना चाहिए। तो देखो इसको आगे की तरफ बढ़ाएगा क्या, टी, और इक्विलिब्रियम में तो इतना ही फोर्स पीछे की तरफ लगा होगा एफ टी के इक्वली। क्लियर। मान लो इसको ड्राइविंग फोर्स है आगे की तरफ टी, तो इसको इक्विलिब्रियम में यहां रखने के लिए अपन कह सकते हैं इतना ही फोर्स पीछे लगा होगा, तो इस फ्रिक्शन की वैल्यू टी के बराबर रही होगी। तो कुल मिला के टी निकालना है। तो देखो ये मान लेता हूं मैं टी वन, ठीक है, इस स्ट्रिंग में मान लेता हूं टेंशन टी टू, तो इधर कंपोनेंट आएगा T two by root two, इधर आ जाएगा हमारे पास T two by root two, इसमें मान लेता हूं टी थ्री, तो टी थ्री की वैल्यू साफ साफ बोल सकते हो इक्विलिब्रियम से कितनी हो जाएगी, पॉइंट टू इंटू जी, मतलब one point nine point eight, तो ये वैल्यू आ गई वन पॉइंट नाइन सिक्स न्यूटन। तो ये आ गई टी थ्री की वैल्यू वन पॉइंट नाइन सिक्स, यही टी थ्री की value one point nine six T by root two की रही होगी, तो ये भी T two by root two कितना रहा होगा वन पॉइंट नाइन सिक्स, तो टी वन भी कितना रहा होगा वन पॉइंट नाइन सिक्स, तो फ्रिक्शन भी कितना चाहिए वन पॉइंट नाइन सिक्स, तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट ही कितनी है वन पॉइंट नाइन सिक्स, तो लगेगा भी इतना। थर्ड आंसर हो जाएगा इसका। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखें जरा। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है, वर्क एनर्जी पावर से क्वेश्चन है। वर्क एनर्जी पावर और सर्कुलर का कंबाइंड क्वेश्चन हो गया एक तरह से। बोला a particle of mass capital M moves in a circle of radius R with a constant speed. देखो सर्कुलर मोशन हो रहा है वो भी कांस्टेंट स्पीड से, मतलब पक्का ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है। आगे क्या बोला है, the work done by the centripetal force when it completes half circle. तो देखो चाहे यूनिफॉर्म हो चाहे यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म हो, कैसा ही सर्कुलर मोशन हो, सर्कुलर मोशन में अगर मैं देखूं तो हर टाइम सेंट्रीपिटल फोर्स होता है टुवर्ड्स द सेंटर, और इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट होता है वो होता है along the tangent V D T, ये होता है हमारे पास इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट। क्लियर? ठीक है। अब देखना डिस्प्लेसमेंट और फोर्स जो है वो हर इंस्टेंट पे परपेंडिकुलर होंगे, तो हर इंस्टेंट पे इस फोर्स का वर्क आएगा जीरो, चाहे तुम उसको थोड़े से इंस्टेंट के लिए देखो, चाहे आ, कुछ आर्क के लिए देखो, चाहे सेमी सर्कल के लिए, चाहे पूरे लूप के लिए देखो, कभी भी देख लो सेंट्रीपिटल फोर्स का वर्क जो है वो सर्कुलर मोशन के लिए ऑलवेज जीरो आएगा। तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें जरा, फाइव तो हो गया अपना। बोला a ball moving with a velocity of six metre per second strike on an identical stationary ball. ठीक है भाई, कि एक बॉल है एम मास की सिक्स मीटर पर सेकेंड से जा रही थी, और एक बिल्कुल एक और आइडेंटिकल बॉल है जो क्या है स्टेशनरी रेस्ट पे है। After collision each ball moves at an angle of thirty degree with the original line of motion. कि ये जो ओरिजिनल लाइन ऑफ मोशन है कॉलिजन के बाद में यहां से दोनों के दोनों बॉल थर्टी थर्टी डिग्री का एंगल बनाते हुए जा रही है।
What are the speeds of the ball after the collision? Clear? ठीक है, तो देखो एक तो सिमेट्री से हम सब कुछ बोल सकते हैं, दोनों की स्पीड सेम रही होंगी। क्लियर? बट क्योंकि अपन प्रूव भी कर देते हैं, मान लो इसको मान लेता हूं मैं we one, इसको मान लेता हूं we to, तो इसका इधर कंपोनेंट कितना आएगा we one cos thirty, इसका इधर कितना आ जाएगा we to cos thirty, ऊपर आ जाएगा we one sine thirty, नीचे आ जाएगा we one sine thirty. अब देखो पूरे के पू-, दोनों बॉल्स को अगर मैं एक ही सिस्टम में मान लूं तो नेट फोर्स जीरो है, क्योंकि जो भी इंपैक्ट फोर्स आएगा वो तो इंटरनल फोर्स हो जाएगा। क्लियर? तो इनिशियली भी फोर्स जीरो, फाइनली भी फोर्स जीरो है, तो नेट मोमेंटम क्या है, कंजर्व रहेगा पूरे मोशन के कर। क्लियर? जब पूरे मोशन में मोमेंटम कंजर्व है तो एक्स में भी कंजर्व रहेगा और वाई में कंजर्व रहेगा। तो वाई में पहले था जीरो, तो अभी भी जीरो होना चाहिए, तो जितना प्लस में उतना माइनस में, तो प्लस में M B one sine thirty, plus में कितना है M B one sine thirty, और माइनस में कितना है M B two sine thirty. तो साफ साफ कह सकते हैं B one equal to B two आ गया। अपन कॉमन सेंस से भी कह सकते थे कि सर सब कुछ सिमेट्रिक है तो सेम ही आना है, एंगल भी सेम है तो वी भी सेम ही मिलना है। बाकी अगर मास डिफरेंट होते तो बी वन बी टू में ऐसे रिलेशन भी निकाल सकते थे। क्लियर? तो यहां तो अपन को पता लग गया कि भाई बी वन बी टू दोनों क्या है, सेम। अब हमें वी की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स में भी मोमेंटम कंजर्व लगा दो। पहले एक्स में मोमेंटम कितना था, एम इंटू सिक्स, अब मोमेंटम कितना हो जाएगा एक्स में, तो ये हो जाएगा पहले वाले पार्टिकल का हो जाएगा M into V cos thirty, दूसरे का भी हो जाएगा M into V cos thirty, total हो गया momentum two M V cos thirty. Clear? तो टू से टू गया, एम से एम गया, वी की वैल्यू आ जाएगी six by root three, six by root three. तो इसको हम लिख सकते हैं two root three metre per second, मतलब थर्ड ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोला है, a particle of mass small m is fixed one end of a light rigid rod of length L। कि ये जो पार्टिकल है उसको हमने क्या किया, एक रिजिड रॉड है एल लेंथ की, उससे यहां फिक्स कर दिया एम मास का पार्टिकल, ठीक है, और साथ में रॉड जो है वो लाइट है, रॉड का खुद का कुछ मास नहीं है। And rotated in a vertical circular path about its other end, the minimum speed of the particle at its highest point. अब देखो मन करेगा यहां से सीधा आंसर रूट जीएल लगा दे, बट डिफरेंस है। अगर इसको हम एक स्ट्रिंग से, स्ट्रिंग से लटका के फिर अगर घुमाते ना तो वहां पर टॉप पॉइंट पे रूट जीएल आता। क्यों? क्योंकि इसको सर्कुलर मोशन कराए रखने के लिए, अगर ये स्ट्रिंग होती तो सर्कुलर मोशन कराए रखने के लिए यहां पर सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए ही चाहिए।
अरे क्लियर है क्या? सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और हम क्रिटिकल कंडीशन अगर लें तो क्रिटिकल कंडीशन में यहां पर टी कितना हो जाएगा, जीरो। तो mg जो है टी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो mg जो है इसको क्या दे देगा, सेंट्रीपिटल फोर्स दे देगा, ठीक है। अगर मैं इस पॉइंट पर इसकी वेलोसिटी जीरो मान लूं कि चलो ठीक है कि मिनिमम यहाँ जीरो हो जाए, तो यहां पर ये तुरंत क्या कर देगा, अपना सर्कुलर पाथ छोड़ देगा, स्ट्रिंग जो है वो स्लैक कर जाएगी और ये नीचे गिर जाएगा, यहीं पे नीचे गिर जाएगा, सर्कुलर कंप्लीट नहीं होगा। बट यहां पर जो है वो स्ट्रिंग नहीं है, यहां पर रॉड है। तो अगर ये पार्टिकल इस तरह से सर्कुलर करते हुए यहां इसकी स्पीड जीरो भी हो जाए ना, तो भी ये नीचे नहीं गिरने वाला। क्यों? क्योंकि ये जो रॉड है ना, ये रॉड ये इसको गिरने नहीं देगी यहां पर, क्योंकि रॉड जो है वो रिजिड है। अब ऐसा तो है नहीं कि भाई नीचे गिरने के लिए रॉड को ये पिचका दे, क्यों? इसमें डिफॉर्मेशन नहीं चाहिए हमको, रॉड में तो डिफॉर्मेशन हो नहीं सकता क्योंकि बोल दिया है अ लाइट रिजिड रॉड। तो यहां पर इसकी मिनिमम वेलोसिटी जीरो भी हो जाए ना, तो भी मिनिमम वेलोसिटी जीरो भी हो जाए तो भी ये रॉड जो है इसको गिरने नहीं देगी और ये आगे की तरफ अपना मोशन कंटिन्यू कर सकता है। क्लियर है क्या? जबकि स्ट्रिंग के केस में we zero होती है, तुरंत स्ट्रिंग जो है वो स्लैक कर जाएगी और ये नीचे गिर जाएगा। तो यहां पर अगर अपन को बोला जाए कि भाई हाईएस्ट पॉइंट पे मिनिमम स्पीड कितनी चाहिए, तो जीरो हो सकती है। क्लियर? इसी के करस्पॉन्डिंग रिजल्ट की बात करो तो बॉटम पॉइंट पे कितनी चाहिए, रूट फोर जी एल, यहाँ रूट फोर जी एल, यहाँ हो जाएगी हमारे पास जीरो। लेकिन अगर स्ट्रिंग काम में ले रहा हूं तो यहाँ रूट फाइव जी एल, यहाँ रूट जी एल चाहिए। क्लियर है क्या? तो आंसर आ जाएगा इसमें जीरो। ठीक है, तो केवल डायरेक्ट देखते ही टिक नहीं करना कि सर टॉप पॉइंट पे तो रूट जी एल होती है, सीधा सेकंड ऑप्शन लगाया आंसर आ गया। क्लियर है क्या? देख लेना है क्वेश्चन को ध्यान से, कैसा क्या चीजें कंडीशन क्वेश्चन में गिवन की हुई है। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। एट में क्या बोला है, two particles are moving with constant speed v on a circular, ठीक है, सेम सर्कल पे circular path having radius r, what is the speed of centre of mass of the system. तो देखो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी हम क्या बोल सकते हैं, ये होती है m one v one plus m two v two upon m one plus m two. Formula लगाओ आंसर पाओ। तो यहां देखो ये वाला जो है टू एम बी वाला, ये प्लस में इस डायरेक्शन को प्लस मान लूं तो इसका आगे कितना हो जाएगा मोमेंटम टू एम बी, इसका हो जाएगा माइनस में m b upon total mass three m. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास बी बाई थ्री। क्लियर? ये आ गया हमारे पास एम बी बाई थ्री मतलब बी बाई थ्री। तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, बी बाई थ्री हो जाएगी। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखें जरा। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या बोला है, two wires of the same length and same material but radius in the ratio of one ratio two. ठीक है, रेडियस का रेशो दे दिया इसने R one ratio R two equal to one ratio two. तो एरिया का भी जो रेशो है वो आ जाएगा इसका one ratio four. Are stretched by unequal forces to produce equal elongation, the ratio of two forces. Elasticity का क्वेश्चन है कि ये हमारे पास टू स्ट्रिंग्स क्लियर? दोनों के रेडियस डिफरेंट है बट सेम लेंथ और मटेरियल भी सेम है, एल भी सेम और हमारे पास यंग्स मॉडुलस भी सेम, साथ में एलोंगेशन भी कितना हुआ है, सेम हुआ है। तो बोला है फोर्सेज का रेशियो। तो देखो किसी भी स्ट्रिंग में, किसी भी वायर में अगर डेल्टा एल अगर तुम्हें एलोंगेशन लाना है तो रिक्वायर्ड फोर्स उसके लिए चाहिए F equal to Y A delta L by L. अब इसमें डेल्टा एल वो सेम बोला है, एल सेम बोला है, मटेरियल सेम है तो वाई भी सेम होगा, तो अनइक्वल फोर्स जो है वो इनके एरिया के प्रोपोर्शनल हो जाएंगे डायरेक्टली। क्लियर है क्या? तो फोर्सेज का रेशो वही हो जाएगा जो एरिया का रेशो है, मतलब वन रेशो फोर जो है तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखें जरा क्या बोला है, an ideal ideal system can be brought from stage A and B through four paths as on the figure, the energy given to system in is minimum in. ठीक है, इसको जरा आइडियल गैस सिस्टम है ये ना, आइडियल गैस सिस्टम। इसको हम क्या कह रहे हैं, ए से बी तक एनर्जी देते हुए लेके आ रहे हैं, और ए से बी तक लाने के लिए हमारे पास जो है ये डिफरेंट डिफरेंट पाथ्स हमको दे रखे हैं, A B, A D B, A C B, D B, A F B. तो बोला है किसमें हमें मिनिमम एनर्जी जो है देनी पड़ेगी। क्लियर? तो देखो इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम है, तो डेल्टा ई एनर्जी में चेंज जो आएगा E B minus E A वो तो सेम हो गया सारे प्रोसेस के लिए। तो हम कह सकते हैं heat supply delta Q equal to होता है delta E plus W gas. अब डेल्टा ई तो सेम है, जिसका डब्ल्यू गैस मिनिमम होगा उसके करस्पॉन्डिंग हीट की वैल्यू भी क्या आएगी, मिनिमम आएगी हमारे पास। क्लियर? तो देखते हैं यहां पर किसका, देखो पीवी ग्राफ दे रखा है, तो एकदम फ्री मार्क्स होने वाली बात हो गई कि पीवी ग्राफ भी दे रखा है, एरिया देखो जिसका we axis से एरिया सबसे कम होगा उसी के लिए हीट क्या हो जाएगी, मिनिमम। तो सबसे कम एरिया जो है हमारे पास इस ग्राफ के करस्पॉन्डिंग आएगा ये वाला, तो ए एफ बी के करस्पॉन्डिंग हमें क्या मिलेगा, मिनिमम मिलेगा। फोर्थ ऑप्शन हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा। Question number 11, if in refrigerator the lower temperature coils evaporates evaporator are minus twenty degree Celsius and compressed gas in condenser has temperature of 77 degree Celsius. Basically जो हाईएस्ट टेम्परेचर है T1 उसकी वैल्यू है 77 डिग्री सेल्सियस, जिसको अगर मैं केल्विन में कन्वर्ट करूं तो 273 ऐड कर देते हैं। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 273 और 7 हो जाएगा 280, 280 प्लस 70 आ जाएगा हमारे पास 350 केल्विन। सिमिलरली T2 की अगर बात करें तो वो दे रखा माइनस ट्वेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस, इसमें 273 ऐड करो तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 250 केल्विन। अब बोला था कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। देखो कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस जो होता है हमारे पास रेफ्रिजरेटर, उसके लिए फॉर्मूला आता है lower temperature T two upon T one minus T two. सीधा फॉर्मूला लगाओ, आंसर पाओ, ठीक है। ये इन फॉर्मूलों के लिए कहूंगा, देखो रेफ्रिजरेटर का जो फॉर्मूला है हमारे पास परफॉर्मेंस कोएफिशिएंट का और साथ में कार्नोट इंजन का, दोनों का फॉर्मूला आपको याद रखना है। क्वेश्चन जो है इसमें एग्जाम में देखे जाते हैं इनसे, ठीक है। तो रख दो वैल्यू, टी टू की वैल्यू हो गई हमारे पास, देखो कितनी है 250 kelvin upon T one minus T two कितना हो गया 100। तो ये परफॉर्मेंस कोएफिशिएंट आ गया 2.5, मतलब फोर्थ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ चलते हैं। देखें जरा क्या बोला, a body radiates 50 watt energy at a temperature of 400 kelvin. देखो टेम्परेचर जब 400 केल्विन दे रखा है तो रेडिएटेड पावर दे रखी है हमको 50 वॉट, ठीक है। साथ में दिख रहा है ये, आगे बोला if the temperature is increase to 1600 kelvin, मतलब टेम्परेचर को कितना किया है, 4 टाइम्स किया है, तो अब रेडिएटेड एनर्जी बतानी है। क्लियर। तो हमें पता है किसी भी बॉडी के लिए अगर मैं देखूं तो रेडिएटेड एनर्जी जो होती है वो होती है हमारे पास टेम्परेचर की पावर 4 के प्रोपोर्शनल। अगर टेम्परेचर को 4 टाइम्स करोगे यहां से तो पावर जो है हमारे पास 4 की पावर 4 मतलब 256 टाइम्स हो जाएगी। तो पहले थी 5, अब 256 टाइम्स मतलब इंटू 5 और कर दो बस, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 1280 वॉट। तो अब जो पावर रेडिएटर हो रही होगी वो हो जाएगी हमारे पास 1280 वॉट। क्लियर है क्या? उम्मीद है सबके क्वेश्चन जो हैं डेफिनेटली ये सही जा रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। हाँ भाई, न्यूटन कूलिंग से क्वेश्चन बोला, a bucket full of water takes T one minutes to cool from 70 to 65, T two from 65 to 60 and T three from 60 to 55। तो देखो रेट ऑफ कूलिंग जो होती है वो आती क्या है हमारे पास, रेट ऑफ कूलिंग की वैल्यू आती है हमारे पास, अगर मैं न्यूटन कूलिंग से देखूं तो ये आती है हमारे पास K minus D T by D T equal to K T minus T naught. Clear. चाहे स्टीफन से देख लो तो वहां पर कुछ, तो स्टीफन के हिसाब से अगर देखोगे तो रेट ऑफ कूलिंग की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी हमारे पास E sigma A T to the power four minus T naught to the power four by M S. किसी से भी देखो, लेकिन अपन एक चीज तो कह सकते हैं कि देखो जैसे जैसे टेम्परेचर डिक्रीज होगा ना, क्योंकि बॉडी कूल होती जाएगी तो टेम्परेचर डिक्रीज होता जाएगा तो रेट ऑफ कूलिंग जो है वो डिक्रीज होगी। मतलब जब टेम्परेचर ज्यादा होगा तो बॉडी जो है वो जल्दी जल्दी कूल होगी, क्लियर। उसके बाद जब टेम्परेचर कम होगा तो बॉडी जो है वो धीरे धीरे कूल होगी। तो शुरुआत के 5 डिग्री सेल्सियस को डिक्रीज होने में कम टाइम लगेगा, अगले 5 को डिक्रीज होने में थोड़ा ज्यादा टाइम लगेगा और अगले 5 को और ज्यादा लगेगा हमारे पास। तो हमारे पास हम कह सकते हैं इस हिसाब से देखो पहले फाइव को, पहले 5 में अगर टी वन लगा है तो अगले 5 टेम्परेचर डिग्री डिक्रीज होने में T two definitely T one से ज्यादा होगा, फिर टी थ्री इस टी टू से भी ज्यादा होगा। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास थर्ड ऑप्शन, सबसे कम टी वन, टी टू और सबसे ज्यादा टी थ्री।
बाकी अगर अपन रेट ऑफ कूलिंग की बात करें तो रेट ऑफ कूलिंग जो होती है वो एक्सपोनेंशियली हमारे पास डिक्रीज होती है। किसी भी टाइम पे अगर मैं बात करूं टेम्परेचर का टाइम के साथ रिलेशन, तो वो भी एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होने वाला ही आता है। तो सेम सेम टेम्परेचर फॉल के लिए, सेम टेम्परेचर फॉल के लिए देखना, शुरुआत में ये टाइम इतना लगा बस, उसके बाद थोड़ा सा बढ़ गया और उसके बाद और ज्यादा बढ़ गया। तो सेम टेम्परेचर फॉल के लिए जो टाइम जो है वो बढ़ता हुआ जाएगा। तो नो डाउट हम कह सकते हैं पहले कम लगेगा, फिर ज्यादा, फिर और ज्यादा, तो थर्ड ऑप्शन आएगा दोनों तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, क्वेश्चन नंबर 14 कैलोरीमेट्री का क्वेश्चन है। बोला है इसमें 19 ग्राम ऑफ वाटर एट 30 डिग्री सेल्सियस, इसको हमने मिक्स किया है 5 ग्राम आइस में माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से, और पूछा है मिक्सर का फाइनल टेम्परेचर, साथ में लेटेंट हीट और स्पेसिफिक हीट की वैल्यू गिवन की हुई है। तो देखो अगर वाटर में वाटर हम मिक्स करते तो डेफिनेटली वाटर बनता, आइस में आइस मिक्स करेंगे तो आइस बनेगा, बट यहां पर जो हमें मिक्सिंग की है ना वो डिफरेंट फेज की की है। क्लियर, वाटर में आइस को मिक्स किया है तो हमें नहीं पता क्या होगा, हो सकता है कंप्लीट आइस मेल्ट हो जाए या हो सकता है कंप्लीट आइस मेल्ट ना हो। क्लियर है क्या? तो ऐसे केसेस में हम सबसे पहले चेक करेंगे कि क्या होगा, उसके बाद रियलिटी का पता करेंगे। तो बढ़ते हैं जरा आगे देखना। तो पहले मैं चेक करता हूं कि भाई थर्मल इक्विलिब्रियम अचीव करने से पहले किसी सेम टेम्परेचर तक आएंगे, और तो सॉरी थर्मल इक्विलिब्रियम अचीव करने के लिए किसी सेम टेम्परेचर तक आएंगे। तो मैं मान लेता हूं वाटर जो है ये जीरो तक आ गया, 19 ग्राम वाटर जीरो डिग्री सेल्सियस तक। तो इतना आने में हीट रिलीज करेगा कितनी, एम एस डेल्टा टी, तो 570 रिलीज करेगा कैलोरी में। ये जो है आइस अभी तो माइनस ट्वेंटी पे, तो पहले तो 5 ग्राम आइस जीरो डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट होगी है, तो उसमें हीट कितनी लेगी ये एम एस डेल्टा टी, तो ये वैल्यू आ गई 50 कैलोरी। तो पहले तो इस आइस को माइनस ट्वेंटी से जीरो तक आने में 20 लगेगा, बट मिल ज्यादा रहा है, मतलब यही नहीं रुकेगी, आगे बढ़ेगी ये आइस जो है वो पूरी की पूरी मेल्ट करा दो, तो ये बन गया हमारे पास 5 ग्राम वाटर जीरो डिग्री सेल्सियस पे। तो मेल्ट होने में चाहिए एम इंटू एल, ये चाहिए 400 कैलोरी, तो टोटल 540 चाहिए, बट मिल और ज्यादा रही है, मतलब मैं पक्का कह सकता हूं ज्यादा मिल रही है तो ये यही नहीं रुकेगा। तो रियलिटी क्या होगी, रियलिटी ये होगी कि ये यही नहीं रुकेगा, यहां से किसी टी डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा होगा इसका टेम्परेचर, और वाटर जो है ये भी जीरो तक आने के बजाय टी तक ही आके रह गया होगा। तो रियलिटी ये है कि जो वाटर है हमारे पास 19 ग्राम वाटर जो है हमारे पास, ठीक है, 30 डिग्री सेल्सियस पे ये किसी टी डिग्री सेल्सियस तक ही आया होगा, और जो हमारे पास 5 ग्राम आइस है माइनस ट्वेंटी पर, ठीक है, ये पहले तो 50 कैलोरी एब्जॉर्ब करके किसमें कन्वर्ट हुई होगी, 5 ग्राम आइस जीरो पर। उसके बाद 400 कैलोरी एब्जॉर्ब करके ये वाटर में कन्वर्ट हुई होगी, और उसके बाद जीरो से इसका टेम्परेचर इस टी तक बढ़ा होगा थर्मल इक्विलिब्रियम अचीव करने के लिए, ठीक है, जिसमें एब्जॉर्ब की होगी इसने heat M S delta T. अब जितनी हीट आइस ने ली है वो कहां से मिली है, वाटर से, तो हीट, हीट का एनर्जी कंजर्वेशन लगा दो। तो यहाँ हीट कितनी दी है इसने, हीट दी है एम एस डेल्टा टी। तो वाटर ने जितनी हीट दी है, वाटर ने जितनी हीट दी है हमें वही तो आइस ने ली है। तो आइस ने टोटल कितने लिए 450 plus M S delta T. Solve कर लो तो ये आ गया 570 minus nineteen T equal to 450 plus five T, तो ये वैल्यू आ गई twenty four T equal to one twenty। तो टी की वैल्यू है आ गई हमारे पास 5 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि ये सेल्सियस में लिया तो ये भी सेल्सियस में आएगा। क्लियर है कि तो मिक्सर का जो फाइनल टेम्परेचर है वो यहाँ रहा होगा 5 डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन देखते हैं जरा, तो ऑप्शन दे रखा है, थर्ड ऑप्शन जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। हाँ, ऑल्टरनेटिंग करंट एसी से क्वेश्चन है, बोला है the value of alternating EMF E in the given circuit. तो देखो गिवन सर्किट के हिसाब से अगर अपन देखें तो इस सीरीज एलसीआर में नेट वोल्टेज अगर लिखा जाए तो वही सोर्स ई के बराबर हो जाएगा। उसको अगर लिखा है तो ये हो जाएगा वीआर, ऊपर वीएल, नीचे वीसी, इन सबका रिजल्टेंट। अब देखो वीएल की वैल्यू कितनी है 40 वोल्ट, वीसी की वैल्यू कितनी है 100 वोल्ट, वीआर कितना दे रखा है 80 वोल्ट। रिजल्टेंट निकालते हैं तो नीचे की तरफ आ गया 60, इधर आ गया 80, दोनों का रिजल्टेंट इधर आ जाएगा 100 वोल्ट। तो सोर्स का जो हमारे पास ये सप्लाई है वो रहा होगा हमारे पास 100 वोल्ट। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। हाँ भाई 16 में क्या बोला है, the alpha particles proton and electron moving move with the same momentum, momentum same है इन तीनों पार्टिकल्स का, तो बोला their respective de Broglie wavelength. तो देखो किसी भी मटेरियल uh, पार्टिकल के लिए अगर वेवलेंथ लिखी जाए तो लैम्बडा की वैल्यू आती है हमारे पास एच अपॉन पी मोमेंटम। अब क्वेश्चन में बोल दिया कि भाई सबका मोमेंटम सेम है तो पी तो सेम हो ही गया, एच प्लांक कांस्टेंट होता ही है, तो सबके लिए लैम्बडा भी क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। हाँ भाई 17 में क्या बोला है, the work function for metal A B and C given किया है हमको। बोला according to Einstein equation the metal which will emit photo electron for radiation of wavelength this, कि कौन सा जो है हमारे पास किस सरफेस से इस वेवलेंथ के लिए फोटोन निकलेगा। तो पहले तो इस वेवलेंथ के करस्पॉन्डिंग में एनर्जी निकाल लेता हूं फोटोन की, तो एनर्जी आ जाएगी one two four double zero electron volt upon lambda की वैल्यू एंगस्ट्रॉम में, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास देखो कितनी ये जाएगा हमारे पास 40 बने ना, तो इसको मैं अप्रॉक्स 40 मान लूं, तो यहां से ये वैल्यू आ जाएगी 3.1, ठीक है, 3.1 कह रहा हूं। अब देखो जरा, अब इलेक्ट्रॉन इमिट कराना है तो इलेक्ट्रॉन इमिट कहां होगा? इलेक्ट्रॉन इमिट वहां होगा जिसके लिए ई नॉट की जो वैल्यू है वो उसके वर्क फंक्शन से ज्यादा होगी, तो चेक कर लो। तो देखो पहले केस में चेक करते हैं, यहाँ वर्क फंक्शन है 1.92, डेफिनेटली जो फोटोन की एनर्जी वर्क फंक्शन से ज्यादा है तो ए तो करेगा। बी के लिए बात करें उसके लिए वर्क फंक्शन है 2, ये एनर्जी 2 से भी ज्यादा तो ये भी करेगा। 5, ये 5 जो है वर्क फंक्शन ये इसकी एनर्जी से ज्यादा हो गया तो इस वाले से ये इमिट नहीं कर पाएगा। इसने पूछा है किससे इमिट करेगा, तो ए भी आंसर हो जाएगा हमारे पास, मतलब थर्ड ऑप्शन। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। हाँ भाई 18 में क्या बोला है, as per Bohr model the minimum energy in electron volt required to remove an electron from the ground state of doubly ion doubly ionized lithium plus plus clear. Lithium ion से हमें क्या निकालना है, हमें इलेक्ट्रॉन निकालना है, वो भी कौन सी स्टेट से, ग्राउंड स्टेट से। तो देखो आयोनाइजेशन एनर्जी होती है किसी भी एन सेल के लिए, वो होती है हमारे पास 13.6 Z square upon N square. अब एन की वैल्यू तो 1 हो गई, तो रख दो वैल्यू 13.6, जेड की वैल्यू लिथियम के लिए हो जाएगी 3, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 9 से मल्टीपल कर दो, मल्टीपल करते हैं 122.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो डी ऑप्शन जो है, फोर्थ ऑप्शन जो है वो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। हाँ भाई 19 में बोला है the correct order of the ionization capacity of alpha beta and gamma particle. तो देखो कोई भी मीडियम है उसको आयोनाइज करना है, जैसे मान लो इस जगह पे इस एयर में यहाँ पर गैसें होंगी, इनको आयोनाइज करना है, तो इन पे मैं पार्टिकल की बॉम्बार्डिंग करूंगा। अब वो पार्टिकल अगर इसको हिट करेंगे, जितना ज्यादा हिट करेंगे तो उतना ज्यादा कॉलिजन्स की वजह से इससे आयोनाइजेशन होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी। तो मैं कह सकता हूं हमारे पास जिस वाले पार्टिकल की साइज ज्यादा होगी, सुना, जो ज्यादा कॉलिजन करेगा वो ज्यादा आयोनाइज करेगा। अब ज्यादा कॉलिजन होने के किसके चांसेस हैं, जिसकी साइज कम है या जिसकी साइज छोटी या ज्यादा है? डेफिनेटली मैं कह सकता हूं जिस पार्टिकल की साइज ज्यादा होगी वो हमारे पास कॉलिजन करने की उसकी प्रोबेबिलिटी भी ज्यादा होगी। क्लियर? तो आप वो देखो साइज के हिसाब से कि जिस पार्टिकल की साइज ज्यादा है वो कॉलिजन भी ज्यादा करेगा, तो आयोनाइज भी ज्यादा करेगा, आयोनाइजिंग पावर भी ज्यादा होगी। तो हम देख सकते हैं अल्फा बीटा गामा में अल्फा हमारे पास हीलियम आयन होता है, क्लियर। तो हीलियम अल्फा पार्टिकल की साइज सबसे ज्यादा है, फिर बीटा पार्टिकल, गामा तो हमारे पास फोटोन हो जाते हैं। तो मैं साफ साफ कह सकता हूं सबसे ज्यादा साइज अल्फा की है तो आयोनाइजेशन पावर भी अल्फा की होगी, देन बीटा देन गामा. तो रिलेशन देखते हैं तो सेकंड ऑप्शन जब हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इस चीज के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ।
Question number 20 semiconductor Zener diode से क्वेश्चन है। देखो सेमीकंडक्टर से अगर क्वेश्चन बनता है ना बढ़िया, तो वो या तो जीनर डायोड से बनता है अच्छा खासा, लॉजिक गेट सेमीकंडक्टर में हमारे पास अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, एक तो जीनर डायोड से जिसमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लॉजिक गेट से, और साथ में हमारे पास ट्रांजिस्टर के ट्रांजिस्टर के जो अल्फा बीटा और गामा करंट के ना उन पे क्वेश्चन बनते हैं। तो ये चीज डेफिनेटली एग्जाम से पहले ये चीजें फिर से रिवाइज करके जरूर चले जाना, यदि आती है तो और भी अच्छा है। 20 में क्या बोला है, the voltage between the terminals A and B is 17, input जो है वो हमने 7 वोल्ट का दिया है, जेनर ब्रेकडाउन वोल्टेज 9 वोल्ट है, then the potential across R is Zener diode is working. देखो जीनर डायोड जब वर्क करता है तो उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसके जीनर वोल्टेज के इक्वल। तो यहाँ बोला है कि ये ऑपरेट कर रहा है तो यहाँ तो पोटेंशियल डिफरेंस आ गया जीनर वोल्टेज 9 वोल्ट के इक्वल। अब बोला इस आर पे पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, तो साफ साफ देख सकते हो 17 माइनस 9 जो है हमारे पास 8 वोल्ट जो है इसका पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा आर पे। क्लियर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। हाँ भाई 21 लॉजिक सर्किट दे रखा है, बोला identify the operation perform by the circuit given below, इसका इक्विवेलेंट आउट, इसका जो आउटपुट है वो किसके इक्विवेलेंट होगा वो हमसे पूछ लिया। तो देखो नॉर गेट और नैंड गेट, इनको अगर हम कॉमन इनपुट दे दे तो ये नॉट गेट की तरह बिहेव करते हैं, तो ये भी नॉट गेट हो गया, ये भी नॉट गेट, तो ए ए बार दे देगा, यहां से बी का बी बार आ गया। अगेन नॉर गेट है तो नॉर गेट क्या करता है, पहले तो ऐड करता है फिर बार लगाता है, तो ये बन गया A double bar B double bar तो ए बी। तो ये जो आउटपुट जो है वो एंड गेट की तरह बिहेव करने वाला है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 21 22 देखें जरा। हाँ भाई 22 में क्या बोला है, in the arrangement of the resistance shown below the effective resistance between point A and B, A और बी के बीच में इफेक्टिव रेजिस्टेंस पूछा है। तो देखो यहां पर अगर मैं देखूं तो ये 5 है, ये 10 है, ये हमारे पास 10 है, ये 20 है। तो मैं अगर ध्यान से देखो तो इनका रेशियो सेम है, 5 अपॉन टेन भी हाफ, 10 अपॉन 20 भी हाफ, 15 अपॉन 30 भी हाफ। तो ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन हो गई। तो इस ब्रिज के लिए इसको हटा दो, इस ब्रिज के लिए इसको हटा दो। अब तो ये सिंपल कॉम्बिनेशन बन गया, ये भी सीरीज में, ये भी सीरीज में, जो भी आएगा वो पैरेलल में हो जाएगा। तो ऊपर कितना हो गया, ऊपर हो गया हमारे पास 30 ओम, नीचे हो गया हमारे पास 60 ओम, और ये दोनों पैरेलल में तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास R one into R two upon R one plus R two. तो ये वैल्यू आ गई 20 ओम। फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए और बी के बीच इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस के लिए। क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई 23 में क्या बोला है, a ray of light is incident normally one of the face of a prism. कि ये हमारे पास एक प्रिज्म है, ठीक है, इस पे इसके नॉर्मल के अबाउट जो है वो लाइट इंसिडेंट की है। क्लियर। अब नॉर्मल के अबाउट आई है मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो, तो यहाँ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी क्या हो गया, जीरो। तो यहाँ पर जो are to रहा होगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ए, क्योंकि R one plus R two का सम प्रिज्म एंगल के इक्वल होता है। प्रिज्म एंगल भी तुम्हें दे रखा है थर्टी, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी रूट टू दे दिया। द एंगल ऑफ डेविएशन कोई दिक्कत नहीं है, आई की वैल्यू है जीरो, ये हो जाएगा हमारे पास एंगल ऑफ इमरजेंस, ई की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो यहाँ लगाओ Snell's law, mu sine A equal to one sine E, ठीक है, तो म्यू की वैल्यू रूट टू, ए दे रखा है थर्टी, तो साइन थर्टी हो जाएगा one by two sine E, तो ये वैल्यू आ गई वन बाई रूट टू, मतलब ई की वैल्यू कितनी है फोर्टी फाइव। और डेविएशन एंगल कितना होता है, I plus E minus A, I zero, E की वैल्यू फोर्टी फाइव, ए की वैल्यू हमें दे रखी है थर्टी, तो डेविएशन एंगल आ गया यहाँ से फिफ्टीन डिग्री, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर की तरफ चलते हैं। हाँ भाई ट्वेंटी फोर देखें जरा क्या बोला है। बाईडी ऐसी वेव ऑप्टिक्स से क्वेश्चन, और इससे देखो ये जो मैक्सिमम मिनिमम इंटेंसिटी का रेशियो जो बार बार पूछा जा रहा है एग्जाम में, क्लियर, फॉर्मूला बेस्ड चीजें हैं। ट्वेंटी फोर में क्या बोला है, two slits in Young double slit experiment have width in the ratio of one ratio twenty five, कि स्लिट की जो विड्थ है ना उनका रेशियो हमें दे दिया। The ratio of intensity as maximum and minimum in the interference pattern are I max upon I minimum is. Clear है क्या कि मैक्सिमम और मिनिमम इंटेंसिटी का रेशियो पूछा है। तो देखो स्लिट जो है हमारे पास उसकी साइज जितनी ज्यादा होगी उससे उतनी लाइट जाएगी, मतलब इंटेंसिटी स्लिट्स के विड्थ के प्रोपोर्शनल होती है। क्लियर। तो जो स्लिट विड्थ का रेशियो है भाई इनकी इंटेंसिटी का रेशियो मान लो, I one by I two की वैल्यू कितनी आ गई वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो देखो I max by I minimum के रेशियो की बात करते हैं, I max by I minimum, I max की वैल्यू होती है under root I one plus under root I two का होल स्क्वायर, आई मिनिमम की वैल्यू होती है under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। ठीक है, इसको डिवाइड कर देते हैं हम, इसको मैं लिख लेता हूं I two by I one equal to twenty five, I one से डिवाइड कर दो तो ये बन जाएगा one plus under root I two by I one, ये बन गया one minus under root I two by I one का होल स्क्वायर। ठीक है, तो one plus I two by I one की वैल्यू ट्वेंटी फाइव है, रूट करोगे तो ये बन जाएगा फाइव, वन माइनस फाइव का होल स्क्वायर, ऊपर बन गया सिक्स, नीचे बन गया फोर का होल स्क्वायर, मतलब थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, तो रेशो आ जाएगा nine by four. Clear, ratio आ जाएगा नाइन बाई फोर, तो I max by I minimum का रेशो आ जाएगा नाइन बाई फोर, मतलब fourth option. Clear. Next question की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखें। हाँ भाई ट्वेंटी फाइव में क्या बोला था, light wave can be polarize as they are. तो देखो पोलराइजेशन केवल उन वेव्स का होता है जो ट्रांसवर्स होती है, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स का पोलराइजेशन नहीं होता, इसलिए साउंड का पोलराइजेशन नहीं होता है, बट लाइट का हो जाता है, क्योंकि लाइट क्या हमारे पास एक ट्रांसवर्स वेव है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। हमें 26 में क्या बोला है, in a Young's double slit experiment the intensity at a point where the path difference is lambda by 6। ये पाथ डिफरेंस हमको दे दिया delta x lambda by 6, lambda है वेवलेंथ, तो इसके करस्पॉन्डिंग फेज डिफरेंस की वैल्यू होती है 2 pi by lambda into delta x. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास पाई बाई थ्री, मतलब 60 डिग्री। ठीक है, तो बोला इसने the wavelength of light use if is I, if I naught denote the maximum intensity then I upon I naught. तो देखो किसी भी जनरल पॉइंट पे अगर मैं इंटेंसिटी लिखूं वाई डी एस सी में तो वो लिखी जाती है four I I naught cos square phi by two. ठीक है, यहाँ फाई होता है phase difference, four I naught होता है हमारे पास मैक्सिमम इंटेंसिटी, जिसको यहाँ पर इसने आई नॉट बोला है। इसी को चीज को क्या बोला है, इसी पूरी चीज को इसने क्या बोला है, आई नॉट. मैक्सिमम इंटेंसिटी को क्या बोला है, आई नॉट बोला है, इसको आई नॉट बोला है। ठीक है, तो आई अपॉन आई नॉट की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी cos square phi by two. तो कॉस स्क्वायर फाइव की वैल्यू रखिए हमें सिक्सटी, तो ये हो गया थर्टी का होल स्क्वायर। कॉस थर्टी की value root three by two, square करोगे तो ये आ जाएगा हमारे पास थ्री बाई फोर, मतलब फोर्थ ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, रोटेशन का क्वेश्चन। बोला a small object of uniform density rolls up a curved surface with an initial velocity v, it reaches up to a maximum height of 3v square by 4g with respect to initial position the object is. Clear. तो देखो एक तो ये रोलिंग कर रही है, तो इसके और वो भी किस पे, फिक्स सरफेस पे। तो फिक्स सरफेस पे अगर ये रोलिंग कर रही है तो आगे की तरफ इसका v speed है, ये ओमेगा है, तो बॉटम पॉइंट पे देखो तो v equal to omega r होगा, ताकि ये इस पे स्लिप ना हो। क्लियर, केवल रोलिंग हो, v equal to omega r. तो जिस टाइम पे v zero हो जाएगा उस टाइम पे ओमेगा भी जीरो हो जाएगा, मतलब एक साथ इसकी रोटेशनल और काइनेटिक एनर्जी, रोटेशनल एनर्जी और ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी जो क्या है वो जीरो होने वाली है। क्लियर। तो यहां से रोल करते हुए ऊपर चढ़ा, तो जब ये मैक्सिमम हाइट पे होगा तो v भी जीरो ओमेगा भी जीरो, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं कंप्लीट काइनेटिक एनर्जी इसकी उसमें पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। क्लियर है क्या? ठीक है भाई। तो देखो जरा कंप्लीट काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं। तो यहां पर अगर देखो तो यहां रोटेशन एनर्जी क्या लिखोगे, half I omega square, half I omega square. Omega की वैल्यू we by are से ये बन जाएगा B square upon R square. साथ में translatory energy half m v square, ठीक है, equal to maximum height m g h, और एच की वैल्यू दे दी इसने three v square by four g, g से जी गया, तो ये वैल्यू बन गई हमारे पास half I v square upon r square, ये बन गया three by four m v square, ये हाफ एम we square, तो ये वैल्यू आएगी one by four m v square, ठीक है। बी स्क्वायर से बी स्क्वायर गया तो आई की वैल्यू साफ साफ दिखाई दे रही है m r square by two. Clear. अब m r square by two जो है सेंटर ऑफ मास के अबाउट किसके लिए होती है, वो होती है हमारे पास डिस्क के लिए, तो डेफिनेटली ये जो बॉडी है वो क्या रही होगी, डिस्क रही होगी। क्लियर।
क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई, 28 में क्या बोला, a force of minus F K cap acts on origin, कि ये जो फोर्स है वो किस पे लग रहा है, माइनस एफ के कैप में, माइनस में अंदर की तरफ फोर्स लग रहा है एक एफ, क्लियर, इस पॉइंट पर ओरिजिन पे, और हमें टॉर्क निकालना है about a point one minus one and zero. तो ये एक्स मान लो, ये वाई है, ये जेड हो जाएगा बाहर की तरफ, तो वन और माइनस वन, वन माइनस वन और जीरो, इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालना है। तो देखो जिस पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालना है वहां से हम पोजीशन वेक्टर स्टार्ट खींचना स्टार्ट करते हैं और जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है उस पॉइंट के अलोंग दिखाते हैं। तो ये हो गया हमारे पास आर वेक्टर। तो आर वेक्टर की बा, बात कितनी हो जाएगी, आर वेक्टर हो जाएगा हमारे पास zero minus one minus I cap, zero minus of minus one plus का जे कैप। तो ये हो गया हमारे पास आर वेक्टर। अब टॉर्क निकालना है तो टॉर्क क्या हो जाएगा, टॉर्क होता है आर क्रॉस एफ, आर की वैल्यू हमारे पास minus I cap plus J cap cross force की वैल्यू दे रखी है हमें माइनस एफ के कैप, तो क्रॉस प्लॉट कर दो, तो I minus minus plus F, I cross K, K cross I cross K, ठीक है। तो ये है हमारे पास आई क्रॉस के निकालना, देखो तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया, पहले आई को कैसे करते हैं, माइनस माइनस प्लस एफ की वैल्यू एफ, आई क्रॉस के, तो आई क्रॉस के हो जाएगा माइनस जे, ठीक है। फिर करते हैं जे वाले को, तो ये हो जाएगा minus F, J cross K करते हैं तो जे क्रॉस के हो जाएगा प्लस का आई, तो ये वैल्यू आ गई minus F I plus J, इतना टॉर्क लग रहा होगा उस पर। तो ये ऑप्शन देखो जरा, फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान देना जल्दीबाजी में ये मत कर जाना कि इसी को पोजीशन वेक्टर ले लो, जस्ट उल्टा आंसर आ जाएगा, सेकंड आ जाएगा। फिर पूछा ही ओरिजिन के अबाउट नहीं पूछा, उस पॉइंट के अबाउट पूछा है, तो उस पॉइंट से ओरिजिन की तरफ पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करना है। हाँ भाई, क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ चलते हैं। क्या बोला है इसमें, four point masses each of value m are placed at the corners of a square. ये स्क्वायर है हमारे पास एल साइड का, ठीक है, ए बी सी डी। बोला the moment of inertia of this system about an axis passing through A, A से एक्सिस पास कराना है पैरेलल टू बीडी, इस बीडी के पैरेलल इस एक्सिस के अबाउट। तो देखो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, रूट टू एल, तो ये कितनी हो जाएगी एल बाई रूट टू, ये भी कितनी हो जाएगी L by root two, root two L का जस्ट आधा, ये भी L by root two, perpendicular distance आ गई। अब निकाल दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया। इस सी वाले के लिए कितना हो जाएगा एम रूट टू एल का स्क्वायर मतलब टू एल स्क्वायर प्लस इसके लिए कितना हो जाएगा M L by root two का होल स्क्वायर मतलब M L square by two, इसका भी सेम हो जाएगा M L square by two. तो ये वैल्यू आ जाएगी M L square by two, M L square two, M L square plus two M L square, three M L square जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ।
थर्टी में क्या बोला देखो, a particle of mass capital M is situated at the center of a spherical shell, shell of mass same mass and radius A। कि ये हमारे पास कैपिटल एम मास और ए रेडियस का सेल है, इसके सेंटर पे एक capital M mass point mass भी रख दिया। तो बोला था magnitude of the gravitational potential at a point situated at A by two distance from the centre, यहां से ए बाई टू पर पोटेंशियल पूछा है। तो देखो मन करेगा, क्लियर, जल्दीबाजी में अगर हम इस स्मॉल एम को भूल गए ना, इसके इस कैपिटल एम को भूल गए ना, तो मन करेगा भाई कि भाई सेल के अंदर तो पोटेंशियल उतना ही होता है जितना सेल की सरफेस पे होता है, तो जी एम बाई ए हो जाना चाहिए। सेकंड नहीं है ये आंसर, क्लियर, क्योंकि दो चीजें हैं। इस पॉइंट पे पोटेंशियल की बात करूं तो इस पॉइंट पार्टिकल की बेस तो हो जाएगा G M by R plus इस सेल की वजह से उतना ही होगा जितना इसकी सरफेस पे है, तो G M by A, clear. अब इसमें एक्चुअल में ये माइनस में होता है पोटेंशियल, बट इसमें केवल हमें ऑप्शन से देख के लग रहा है, सबकी केवल वैल्यू पूछी है, मैग्नीट्यूड पूछा है, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, minus G M by A by two plus G M by A, तो आंसर आ जाएगा three G M by A. Fourth option जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ। हाँ भाई, थर्टी वन में क्या बोला है हमसे, the electric field inside a spherical shell of uniform surface charge density H, ठीक है, कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा है वो भी inside spherical shell of uniform surface charge density, कि ये हमारे पास एक सेल है जिसपे यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डेंसिटी दे रखी है, तो इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ, हमें पता है जीरो होता है, सेल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, जीरो, तो करेक्ट आंसर फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ। हाँ भाई, a spherical conductor of radius two metre is charge to a potential of 120 volt, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, स्फेरिकल कंडक्टर, इसको हमने 120 वोल्ट तक चार्ज कर दिया। अब क्या बोला है, it is now placed inside another hollow spherical conductor of radius 6 metre, ठीक है, इसको हमने क्या किया, एक और स्फेरिकल कंडक्टर लिया, ये रेडियस है 2 मीटर, उसकी रेडियस है 6 मीटर, ठीक, उसके अंदर रख दिया। Calculate the potential to which the bigger sphere will be rise. तो देखो इसकी वजह से यहां पोटेंशियल पूछा, यहां पर कितना पोटेंशियल आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो भाई इस स्फीयर की वजह से आउटर पॉइंट हो गए, स्फीयर का आउटर पॉइंट हो गया तो पोटेंशियल लिखा जाएगा के क्यू बाई are. अब देखो आर को हमने क्या कर दिया, ट्रिपल कर दिया, आर को ट्रिपल कर दिया तो वोल्टेज कितना हो जाएगा, वन बाई थर्ड टाइम्स, तो वन बाई थर्ड टाइम्स कर दो बस, वन ट्वेंटी का वन, वन बाई थर्ड क्या हो जाएगा हमारे पास, फोर्टी वोल्ट हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री।
क्या बोला है, an electric dipole is placed at an angle of 30 degree with an electric field intensity. कि ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड है ई, इससे हमने 30 डिग्री पर एक डाइपोल रख दिया जिसका डाइपोल मोमेंट होता है Q into length. Clear, dipole की लेंथ। और क्या बोला है, 30 दे रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दे रखी है, टॉर्क एक्सपीरियंस भी बता दिया कि जो टॉर्क लगाना है इस पे वो 4 न्यूटन मीटर का है। The charge on the dipole is if the dipole length is 2 centimetre, charge पूछ लिया तो देखो हम टॉर्क की वैल्यू लिखें तो वो होती है इस पे पी क्रॉस ई से पी ई साइन थीटा। रखो वैल्यू, टॉर्क की वैल्यू है 2 into ten to the power five, P की वैल्यू हो जाएगी क्यू इंटू एल, एल की वैल्यू 2 सेंटीमीटर, ई की वैल्यू, एक मिनट, ये है ई की वैल्यू ना, तो टॉर्क की वैल्यू दे रखी है 4 न्यूटन मीटर, ई की वैल्यू है 2 into ten to the power five, sine thirty की वैल्यू हो जाएगी हाफ, 2 से 2 गया, इस 2 से ये गया 2 टाइम्स, तो ये वैल्यू आ गई 2 into ten to the power minus three coulomb आ गई क्यू की वैल्यू, मतलब 2 मिली कूलाम जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ओके, क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई, क्या बोला है इसमें, two parallel plate of area A are separated by by two different dielectrics as on the figure, the net capacitance is. ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर है वो भी डाइलेक्ट्रिक भरने के बाद। तो देखो ये जो कैपेसिटर बनेगा इसके लिए अगर मैं कैपेसिटेंस लिखूं तो क्या लिखूंगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी C equal to coefficient 1, dielectric coefficient 1 into area A epsilon naught upon इनके बीच का सेपरेशन डी बाई टू। तो ये आ गया इसके लिए सी। अगले के लिए बात करता हूं उसके लिए क्या हो जाएगा, नीचे वाले के लिए, उसके लिए सी डैश हो जाएगा K into A epsilon naught upon D by two. तो ये आ गया हमारे पास फोर सी, फोर कितना गया, four A epsilon naught upon D आ गया। ठीक है, तो इनके लिए अगर इफेक्टिव निकालना तो देखो ये एक तरह से सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया इन दोनों का। एक की तो वैल्यू है two A epsilon naught upon D, एक की वैल्यू है four A epsilon naught upon D. Equivalent निकालना है तो सीरीज में क्या करते हैं, सीरीज में कैपेसिटर में वही फॉर्मूला लगता है जो रेजिस्टेंस में पैरेलल में लगता है। तो यहाँ अपन कह सकते हैं वन अपॉन सी इक्विवेलेंट की वैल्यू हो जाएगी one upon C one plus one upon C two. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास one by two plus one by four, three by four A epsilon naught upon D. तो सी इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या हो गई, four by three A epsilon naught upon D. तो four by three A epsilon naught upon three D जो ऑप्शन है वो हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो यही हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ चलते हैं।
हाँ भैया 35 में क्या बोला है, the drift velocity of free electrons in a conductor is v when a current I is flowing in it. If both the radius and the current are double, then drift velocity will be. तो किसी भी कंडक्टर के अंदर जब करंट फ्लो हो रहा है तो उसमें करंट की वैल्यू लिखी जाती है N E A V D. यहाँ पर एन है number of electrons per unit per unit volume, A है उसका cross sectional area, V D है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो यहां से अगर तुम बात करो तो देखो क्या किया किया है हमने, एन तो है, इसमें क्या किया है, इसमें if both the radius and current are double, हमने केवल करंट और रेडियस को डबल किया है, रेडियस को डबल किया है तो एरिया भी चेंज होगा। तो हम साफ साफ कह सकते हैं बीडी की जो वैल्यू है यहाँ से I one upon I two equal to हो जाएगा A one upon A two into V D upon V D one upon V D two. Ratio निकाल लो क्योंकि ये तो ये तो कॉन्स्टेंट हो गया, ठीक है। तो करंट को क्या कर दिया इसने डबल, करंट को डबल कर दिया तो ये तो रेशियो आ गया वन बाई टू। रेडियस को भी क्या किया है इसने डबल किया है तो एरिया जो है अब नया वाला हो जाएगा फोर टाइम्स, तो ये आ जाएगा v upon नया वाला वी डी टू, तो इससे गया टू टाइम्स, तो वी डी टू की वैल्यू आ गई हमारे पास b by two. Second option correct हो जाएगा। सीधा फॉर्मूला लगाओ, कंपेरिजन करो, आंसर पाओ। क्लियर है क्या? तो सेक्शन बी की तरफ चलते हैं, देखें जरा क्वेश्चन नंबर 36 क्या बोल रहा है, if a ball is thrown upward from the surface of earth then what will happen. तो देखो ये अगर हमारे पास अर्थ की सरफेस है और यहां से अगर हम एक बॉल को ऊपर फेंक रहे हैं, ठीक है, अब बॉल को अगर फेंका जा रहा है ऊपर तो डेफिनेटली इस पर फोर्स लगाया गया है ऊपर की तरफ एफ, क्लियर। अब बॉल पे ऊपर की तरफ एक्शन किया है तो इसका रिएक्शन अर्थ पे किधर होगा, नीचे की तरफ। बॉल और अर्थ पूरे सिस्टम को अगर देखा जाए तो नेट फोर्स जो है वो जीरो है, इसलिए मोमेंटम कंजर्व रहेगा। इनिशियली अगर फेंकने से पहले जीरो है तो फाइनली भी जीरो होना चाहिए, क्लियर। तो मैं कह सकता हूं ये बॉल अगर ऊपर वी से जा रही है तो ये अर्थ जो है वो भी नीचे किसी ना किसी वेलोसिटी से जाएगी, क्लियर है क्या। तो अगर मैं मान लो इसकी वेलोसिटी मान लेता हूं ऊपर वी, अर्थ की मान लेता हूं नीचे we dash, तो मोमेंटम कंजर्वेशन से लिख सकते हैं अर्थ का momentum M V dash equal to ball का momentum M V, V dash की वैल्यू आ जाएगी M V by capital M, clear है क्या। तो एक्चुअल में अर्थ जो है वो थोड़ा सा नीचे जाती है, लेकिन प्रैक्टिकली ऑब्जर्व क्यों नहीं होता फिर कि सर अर्थ नीचे चली गई, तो उसका सीधा सा लॉजिक है कैपिटल एम की स्मॉल एम की, कैपिटल एम की जो वैल्यू है इस बॉल के मास के कंपैरिजन में अप्रॉक्स इन्फिनिटी है, बहुत ज्यादा, इसलिए we dash की वैल्यू अप्रॉक्स जीरो आती है, लेकिन आती तो है। क्लियर है क्या? एग्जैक्ट जीरो नहीं होती वो। ऑप्शन पढ़ते जरा क्या बोला है, the earth remains stationary, no, the ball remains stationary, no, the ball and the earth both moves towards each other, तो ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि अवे फ्रॉम the आ रही है, वो ऊपर जाएगी तो ये नीचे जाएगी। The ball and the earth both move away from each other, तो फोर्थ जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। क्लियर है क्या?
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की तरफ। क्या बोला है इसमें, if W1, W2 and W3 represent the work done in moving a particle from A to B, the three, uh, along three different paths 1, 2 and 3 respectively, in the gravitational field of point mass small m, find the correct relation between W1 and W2 and W3. तो देखो स्मॉल एम के ग्रेविटेशन के इफेक्ट के अंदर हम एक पार्टिकल को कहां लेके गए, ए से बी से बी, ए से बी तक लेके गए थ्री डिफरेंट डिफरेंट पाथ से। तो ग्रेविटेशन का जो वर्क है हमारे पास, ग्रेविटेशन फोर्स जो है वो एक कंजर्वेटिव फोर्स है, और कंजर्वेटिव फोर्स का जो वर्क है वो हमें हमारे पास पाथ पर डिपेंड नहीं करता, केवल इनिशियल फाइनल पोजीशन पर डिपेंड करेगा। तो पाथ चाहे कोई सा भी लो, इनिशियल फाइनल पोजीशन सेम है, इसलिए कंजर्वेटिव फोर्स के अगेंस्ट जो वर्क किया गया वो भी यहाँ पर क्या रहा होगा हमारे पास, सेम रहा होगा। कंजर्वेटिव फोर्स ने जो वर्क किया होगा वो भी क्या रहा होगा, सेम रहा होगा। मतलब W one, W two और डब्ल्यू थ्री क्या होंगे, सेम होंगे। क्लियर है क्या? कंजर्वेटिव फोर्स का वर्क पूछा है। आगे बढ़ते हैं जरा क्वेश्चन नंबर 38 देखें। 38 में क्या बोला है, at what height the gravitational field reduces by 75% the gravitational field at the surface of the earth. कि अर्थ की सरफेस पे अगर ग्रेविटेशनल फील्ड की बात करूं तो वो होता है G M upon R square. तो यहां से कितनी हाइट पर, यहां से कितनी हाइट पर जो ग्रेविटेशनल फील्ड जब वो 75 रिड्यूस हो जाएगा, मतलब 25% बचेगा। 25% बचाना है, मतलब एच हाइट पे जो ग्रेविटेशनल फील्ड की वैल्यू वो कितनी हो जाएगी, G M by four R square. यहां के कंपैरिजन में 25%। तो रख दो वैल्यू, इसको हम लिख सकते हैं G M upon R plus H का होल स्क्वायर। तो साफ साफ दिखाई दे रहा है आर प्लस एच की वैल्यू यहां से 2 है, तो एच की वैल्यू कितनी रही होगी, आर। मतलब सरफेस से आर हाइट पे हम बात कर रहे हैं, तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा इसका करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 देखें जरा। हाँ भाई 39 एनएलएम का क्वेश्चन अगेन बोला है two masses M1 and M2, M1 greater than है M2 के, are tied to two strings passing over a frictionless pulley. If lift accelerate downward with acceleration g by 4, then the tension in cable supported supporting the pulley is. ठीक है, टेंशन निकालना हमको किसमें, जो हमारे पास पुली को सपोर्ट कर रही है उसमें। ठीक, तो देखना जरा M1 M2 G by four, तो ये हमें पुली इससे लटकाया हमने M1, इससे लटकाया हमने M2। With respect to lift अगर बात करूं तो सूडो फोर्स और लगा दो, इस पे ऊपर आ जाएगा M2 into ए, इस पे भी ऊपर आ जाएगा M1 into ए। हमसे जो टेंशन पूछा है वो पूछा था tension in the cable supporting the pulley, कि इस पुली को जो सपोर्ट कर रही है ना ये केबल, इसमें टेंशन पूछा है यहां कितना होगा, ये टी निकालना है अपन को, टी टू, जो कि किसके इक्वल हो जाएगा, इनमें अगर टेंशन अगर मैं टी मान लूं तो ये टू टी के इक्वल हो जाएगा, टू टी निकालना है अपन को। अब देखना जरा, तो देखो एनएलएम की इक्वेशन लगाते हैं, पहले तो इस पे देखो, इस पे लगाते हैं, तो एम वन ज्यादा है, मैं मान लेता हूं ये जा रहा है नीचे ए से, यही बोला ना एम वन ज्यादा, एम वन ज्यादा बोला, हाँ, तो मैं मान लेता हूँ एम वन नीचे जा रहा है तो एम टू जाएगा ए से ऊपर लिफ्ट के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो एनएलएम की इक्वेशन लिखते हैं, तो इसके लिए लिखेंगे अपन M one G minus T minus M one G by four equal to M one A, ठीक है। इसके लिए लिखेंगे एम टू के लिए ऊपर जा रहा है तो T plus M two G by four minus M two G equal to M two A, ठीक। दोनों इक्वेशन से ए से अगर मैं कंपैरिजन करूं तो एम वन डिवाइड कर दो, तो यहां बन गया G minus T by M one minus G by four equal to A. यहां से देखो ए की वैल्यू क्या आएगी, ये आएगी T by M two plus G by four minus G equal to A. अब ये दोनों वैल्यू सेम है तो बराबर कर देंगे इनको, तो देखो इधर से तो कितना बच गया, ए की वैल्यू कितनी आ गई three G by four minus T by M one, ये इक्वल है किसके, T by M two minus three G by four, ठीक है। टी को एक तरफ लेके आते हैं तो ये बन जाएगा three G by four, three G by four, तो ये तो बन गया three G by two equal to T up one upon M one plus one upon M two, तो ये आ गया T M one plus M two upon M one M two. तो यहां से टी की वैल्यू आ गई हमारे पास three by two M one M two upon M one plus M two into G. ये तो आया है हमारे पास नीचे वाली स्ट्रिंग में टेंशन, हमसे उस केबल में पूछा है जो पुली को सपोर्ट करे तो वहां डबल हो जाएगा, तो इसको टू से मल्टीपल करते आ जाएगा three M one M two upon M one plus M two G, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या आएगा इसका देखना, करेक्ट आएगा इसका three M one M two upon M one plus M two G, third option जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जल्दीबाजी में सेकंड ऑप्शन टिक मत कर जाना, ठीक है। क्या आएगा इसका आंसर, थर्ड आ जाएगा, क्योंकि पूछा है tension in the cable support W. Okay, आगे बढ़ते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखें। फोर्टी में क्या बोला हमसे, one body of the mass m is suspended from three spring S on the figure, each spring has spring constant K. If mass m is displaced slightly then the time period of the oscillation. तो देखो पहले तो इस कॉम्बिनेशन को मैं एक, एक स्प्रिंग में कन्वर्ट कर लेता हूं, तो ये तो हो गए पैरेलल में। स्प्रिंग के लिए सीरीज पैरेलल के कॉम्बिनेशन बिल्कुल वैसे ही आते हैं जैसे कैपेसिटर में आते हैं, या बोल दो रेजिस्टेंस का उल्टा। क्लियर। तो इन पैरेलल के लिए अगर बात करूं तो इनका तो हो गया हमारे पास कितना टू के, इसके साथ ये आ गया सीरीज में, ठीक है, कि पैरेलल में तो डायरेक्टेड होंगे टू के। इनके अगर देखो तो सीरीज का इफेक्टिव हो जाएगा टू के इंटू के अपॉन थ्री के, तो आ गया टू के बाई थ्री। मतलब पूरी स्प्रिंग को मैं टू के बाई थ्री के कॉन्स्टेंट की एक स्प्रिंग मान सकता हूं, इससे ये लटका हुआ है। तो इसके लिए टाइम पीरियड कितना आ जाएगा, two pi under root M by K effective, K effective की वैल्यू टू के बाई थ्री, तो two pi under root three M by two K, मतलब सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी वन की तरफ चलते हैं।
हाँ भाई 41 में क्या बोला है, vibration in three uniform wires has frequency N1, N2 and N3. If these wires are joined to form a single wire, then frequency of vibration. Clear? तो पहले वायर में जो फ्रीक्वेंसी है वो दे रखी है N1, N1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, वायर है तो अपने पास B by two L one. Clear? ठीक है। दूसरे के लिए क्या हो जाएगी, B by two L two. तीसरे के लिए क्या हो जाएगी, B by two L three. अब तीनों को जोड़ के एक वायर बना दिए तो अब नई फ्रीक्वेंसी एन क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी हमारे पास V by two L one plus L two plus L three, मतलब V upon two N one plus V upon two N two plus V upon two N three. तो यहां से अगर देखोगे तो we upon two तो सब में से गया, तो ये वैल्यू आ गई one upon N equal to one upon N one plus one upon N two plus one upon N three. अब देखो दिमाग में आएगा सर आपने फंडामेंटली क्यों माना और स्ट्रिंग जो है उसको अपने दोनों एंड्स, दोनों एंड्स पे कनेक्टेड ही क्यों माना। तो देखो साफ साफ देख सकते हो कि अगर तुम इसके बजाय एक एंड पे ओपन भी मान लो ना तो भी जो फ्रैक्शन जो है वो कैंसिल हो जाएंगे। क्लियर? एंथ हार्मोनिक मान लो, कोई भी मान लो, एक्स हार्मोनिक मान लो, थर्ड हार्मोनिक मान लो, फोर्थ मान लो, कोई भी अगर हार्मोनिक मान लो तो वो वाला फैक्टर भी कैंसिल होता जाएगा, रिलेशन यही आने वाला है उससे। क्लियर है क्या? तो इसलिए इसने लैंग्वेज में अगर ये मेंशन क्लियर नहीं भी कर रहा है तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है। वैसे जब कभी जब कोई भी वाइब्रेशन की बात करें कि इसमें वायर में, तो अपन जनरली जो मान के चलते हैं वो बहुत एंड्स पे क्लोज ही मान के चलते हैं। ठीक है, दिमाग में रखना ये चीजें। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ। बोला a car having speed of 17 metre per second. ये हमारे पास एक कार हो गई जो कि आगे जा रही है कितने से, 17 मीटर पर सेकेंड से, प्रोड्यूसिंग साउंड ऑफ फ्रीक्वेंसी 680 हर्ट्ज। इसकी फ्रीक्वेंसी जो 640 हर्ट्ज, इसकी फ्रीक्वेंसी 640 दे रखी है। Moving towards a bus, driver of bus received इतनी फ्रीक्वेंसी बस ड्राइवर ने रिसीव की। If speed of sound is this, find speed of the bus moving towards the car. Bus जो है वो भी किधर जा रही है, कार की तरफ, उस कार की बस की स्पीड निकालनी है। और इसको जो अपीयर हुई है ना फ्रीक्वेंसी वो हुई है 680 एफ डैश। तो हम बोल सकते हैं एफ डैश की वैल्यू अपन बोल सकते हैं F V, V observer, V of sound, V source. अब देखो दोनों पास आ रहे तो बढ़ाने की कोशिश करेंगे, तो ऊपर बढ़ाने के लिए प्लस आएगा, नीचे बढ़ाने के लिए माइनस आएगा। रख दो वैल्यू, तो भाई एफ डैश कितना सुना 680 अपॉन एफ, एफ की value 640 equal to V, sound की स्पीड 340 प्लस ऑब्जर्वर की वी ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर क्या है यहाँ पर बस, बस की स्पीड निकालनी है अपॉन साउंड की speed 340 minus source car, car की स्पीड दे रखी है 17। तो ये वैल्यू आ जाएगी देखो कितनी, इससे ये गया, ये आ जाएगा हमारे पास 2 से डिवाइड कर दो, 34 अपॉन 32, एक बार और चला जाएगा ये 17 बाई 16, ये वैल्यू आ गई हमारे पास 340 plus V upon 340 minus 17, ठीक है, सॉल्व करते हैं फर्दर। तो ये आएगा हमारे पास 17 into three forty minus seventeen into seventeen equal to sixteen into three forty plus sixteen V. ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा 17 इंटू थ्री फोर्टी। देखो 17 इंटू थ्री फोर्टी में से 16 इंटू थ्री फोर्टी इधर आएगा तो माइनस होके क्या बच जाएगा, केवल three forty minus seventeen into seventeen by sixteen, ये आ गई हमारे पास वी की वैल्यू थ्री फोर्टी। अब देखो 17 का स्क्वायर करते हैं तो ये आएगा हमारे पास, 17 का स्क्वायर होता है हमारे पास 289, ये होता है ना, मैं करके देख लेता हूँ एक बार कैलकुलेशन। हाँ ये होता है अपॉन 16। तो v की वैल्यू आ गई यहाँ से, हमारे पास देखो कितनी 1, ये हो जाएगा हम 1, ये हो जाएगा हमारे पास 9, 14 में से 9 गया तो ये हो जाएगा 5, 15 अपॉन सिक्सटी, फिफ्टी वन अपॉन 16 डिवाइड करते हैं तो ये वैल्यू आएगी हमारे पास 3 पॉइंट समथिंग, और 3 पॉइंट समथिंग कितना, हाँ तो नियरेस्ट आंसर आ जाएगा 3 पॉइंट समथिंग मतलब third of third three metre per second ये आ जाएगा, और फर्दर डिवाइड कर लो तो 3.4 मीटर पर सेकंड आएगा ये वैल्यू। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं जरा क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ। हाँ भाई क्या बोला, AV is a wire of uniform resistance, the galvanometer G shows no current when the length AC is 20 centimetre and BC is 80 centimetre. तो देखो ये जो हमारे पास दे रखा है, ये एक मीटर ब्रिज का एक्सपेरिमेंट का सेटअप दे रखा है, और उसमें हमारे पास क्या है, गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन जीरो आया है, तो व्हीटस्टोन ब्रिज पे ऑपरेट करता है। गैल्वेनोमीटर का डिफरेंस अगर जीरो है मतलब ये जो व्हीटस्टोन ब्रिज है वो बैलेंस हो गया, तो दोनों साइड्स के रेजिस्टेंस का रेशियो जो है वो क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो यहाँ से आर अपॉन ट्वेंटी इक्वल होगा एटी अपॉन एटी के, तो साफ साफ कह सकते हैं आर की वैल्यू ट्वेंटी ओम रही होगी यहाँ पर, थर्ड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 44 देखें। हाँ भाई 44 में क्या बोला है, an arrangement of three parallel straight wires placed perpendicular to plane of the paper carrying the same current I along the same direction is shown in the figure. Magnitude of force per unit length on the middle wire B is। ठीक है, तो देखो एक लॉन्ग वायर की वजह से इसमें करंट अगर फ्लो हो रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड होता है आर डिस्टेंस पे mu naught I upon two pi R, उसी को काम में लेते हैं जरा। तो बी पे निकालना है, तो इसकी वजह से अगर मैं देखूं तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड आएगा नीचे की तरफ, कितना आएगा बी, बी की value mu naught I upon two pi R. इसकी वजह से बात करें तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड किधर आ जाएगा, ये आ जाएगा पीछे की तरफ, इतना ही आ जाएगा सेम, ठीक है, क्योंकि सबको सेम दे रखा है। तो रिजल्टेंट आ गया इधर बी रूट टू। अब इस वायर को देखना, इस पे आया बी रूट टू इधर, ठीक है, करंट है अंदर की तरफ, तो फोर्स की अगर बात करूं तो डीएल वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड का वेक्टर तो परपेंडिकुलर हो गया, तो फोर्स कितना आ जाएगा, इस बी वायर पे फोर्स आ जाएगा हमारे पास magnetic field B current I into L. तो पर यूनिट लेंथ का फोर्स कितना हो गया, ये आ गया वी आई रूट टू। अब वी की वैल्यू रख दो तो mu naught I by two pi R I root two, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास mu naught I square upon root two pi R. Option देखते हैं, mu naught I square upon root two pi R, R की वैल्यू डी है तो mu naught I square upon root root नीचे, तो mu naught I square upon root two pi D, तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। 44 की तरफ चल, 45 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई, क्या बोला, a diamagnetic material in a magnetic field. तो देखो डायमैग्नेटिक मटेरियल की क्या प्रॉपर्टी है, डायमैग्नेटिक मटेरियल जो होता है उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर रिपेल होता है, तो डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग से वीक की तरफ जाना चाहेगा वो, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा from stronger to the weaker part of the field. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ। हाँ भाई, तो क्या दे रखा, part of long wire carrying current I is bent into a circle of radius r as on the figure, the net magnetic field at the center. Centre पे मैग्नेटिक फील्ड पूछा है, तो देखो ये तो एक इनफाइनाइट वायर हो गया और ये हमारे पास एक लूप हो गया, दोनों की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बताना है। तो इनफाइनाइट वायर की वजह से आर डिस्टेंस पे किधर आएगा, ऊपर की तरफ, और लूप की वजह से भी किधर आ रहा है, लूप की वजह से भी किधर आ रहा है, बाहर की तरफ, दोनों का ऐड हो जाएगा। तो इनफाइनाइट वायर की वजह से तो आएगा mu naught I upon two pi R, और लूप की वजह से हो जाएगा mu naught I upon two R. ठीक है, थोड़ा सा अरेंज करते हैं इसको, तो mu naught I upon two pi R one plus pi, ये जो है नेट मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा सेंटर पे। तो ये ऑप्शन हमें दे रखा है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 47 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई, 47 में क्या बोला, a current carrying a current carrying closed loop in the form of a right angle isosceles triangle ABC is placed in a uniform magnetic field acting along AB। जो जो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो AB के अलोंग एक्ट कर रहा है। If the magnetic force on the arm BC is F, then the force on arm AC। तो देखो जब भी इस करंट कैरिंग लूप को एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो उस पर मैग्नेटिक फोर्स जो आता है वो जीरो आता है। क्लियर? तो इस पूरे के पूरे लूप पे नेट फोर्स जीरो आएगा। अब देखो इस बी की वजह से बात करते हैं, तो बी की वजह से ए बी पे तो फोर्स कितना हो गया, जीरो। क्यों? क्योंकि इसमें जो करंट जाएगा वो बी के, अगर मैं ऊपर मानूं तो पैरेलल, नीचे मानूं तो एंटी पैरेलल, तो इसलिए अलोंग the magnetic field हो गया, तो ए बी पे तो कोई फोर्स लगेगा नहीं। तो हम साफ साफ कह सकते हैं F A C plus F B C, यही इनका सम तुम्हारे पास क्या रहा होगा, जीरो, क्योंकि टोटल जीरो है, इस पे तो है ही नहीं, इन दोनों का टोटल जीरो रहा होगा। अब तुम्हें बोल रखा है कि बी सी पे कितना है, एफ, तो यहां से साफ साफ देख रखते हो एफ ए सी की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास माइनस एफ बी सी, कि बी सी पे अगर एफ है तो ए सी पे कितना हो जाएगा minus F, total resultant zero, third option आ जाएगा आंसर। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जरा, क्वेश्चन नंबर 48।
हाँ भाई, क्या बोला इसमें, the magnetic flux through a circuit of resistance R changes by an amount of delta phi in delta in time delta t, then the total quantity of electric charge Q which passes during this time through any point of the circuit. तो देखो ईएमएफ अगर निकाला जाए तो किसी भी सर्किट में जब फ्लक्स चेंज होता है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ आ जाएगा delta phi by delta t. Current की अगर बात करूं तो करंट आ जाएगा हमारे पास ईएमएफ बाई are. Charge की अगर बात करें तो वो होता है आई इंटू डेल्टा टी, तो ये आ जाएगा delta phi by R delta T into delta T, तो चार्ज की वैल्यू आ गई delta phi by R. Option देखे जरा ऐसा, तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 49 की तरफ चलते हैं। हाँ भाई, 49 में क्या बोला है, when the current changes from 2 ampere to minus 2 ampere in 0.05 second and EMF of 8 voltage induced in a coil, the coefficient of self induction of the coil. तो देखो जब करंट जो है वो 2 से माइनस टू हो गया, मतलब 4 एम्पियर का चेंज आया इतने टाइम में, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ आया 8। तो एक कॉइल में इंड्यूस्ड ईएमएफ का मैग्नीट्यूड होता है L D I by D T. Clear. तो 8 एल हमें निकालना है, करंट में चेंज है 4 एम्पियर का, टाइम दे रखा है 0.05, तो यहां से वैल्यू कितनी आएगी देखो, तो ये आ गया हमारे पास एल की वैल्यू, इससे गया है 2 टाइम्स, एल की वैल्यू आ गई हमारे पास 0.1 हेनरी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा पेपर का, क्या दे रखा है इसमें, if the if the magnetic field of a plane plane electromagnetic wave is given by this equation then the maximum electric field. तो देखो मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे पास अगर बात करें तो स्पीड ऑफ लाइट होती है हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड की maximum value upon magnetic field की मैक्सिमम वैल्यू। तो यहां से मैग्नेटिक फील्ड की तो मैक्सिमम वैल्यू हमें पता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की निकालनी है, तो यहां से देखो ई नॉट की वैल्यू हो जाएगी C into B naught. Clear. तो सी की वैल्यू हमें पता ही है three into ten to the power eight, B naught की वैल्यू एम्पलीट्यूड कितना दे रखा है, ये दे रखा है ten to the power minus four, तो इलेक्ट्रिक फील्ड रहा होगा three into ten to the power four newton per coulomb. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास फोर्थ ऑप्शन। तो ये हमारा डिस्कशन कंप्लीट हुआ। सभी बच्चे जो है जिस तरह से मेहनत करने लगे हुए हैं उसी तरह से अपनी मेहनत को कंटिन्यू रखें, ठीक है। सभी को गुड लक, thank you.